नमस्कार दोस्तों, मैं निर्भय एक बार फिर से आप सभी के लिए computer के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। क्वेश्चन नंबर एक, फाइल एक्सटेंशन किस लिए इस्तेमाल होते हैं? फाइल टाइप को आइडेंटिफाई करने के लिए। तो फाइल टाइप को आइडेंटिफाई करने के लिए फाइल एक्सटेंशन इस्तेमाल किया जाता है, जैसे एम एस वर्ड के लिए होता है dot D O C. Question number दो, एक्सेल वर्कबुक संग्रह है। तो एक्सेल की जो वर्कबुक है वो वर्कशीटों का संग्रह है, बहुत सारे वर्कशीट मिलकर एक वर्कबुक बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, ईमेल पते के दो भाग कौन से होते हैं? ईमेल पते में जो पहला भाग होता है वो प्रयोक्ता का नाम होता है और दूसरा डोमेन का नाम होता है। जो हमारी ईमेल आईडी होती है वो दो भागों में बटी होती है। एक होती है जिसमें कि प्रयोक्ता का नाम होता है, जैसे जो एट द रेट के पहले होता है, और एट द रेट के बाद वाला हमारा होता है वो डोमेन होता है। क्वेश्चन नंबर चार, सी ए डी शब्द का संबंध computer में किससे है? तो सी ए डी का संबंध जो होता है वो डिजाइन से होता है और सी ए डी का फुल फॉर्म होता है computer aided design. Question number पाँच, भारत में निर्मित प्रथम computer का नाम क्या है? तो भारत में जो प्रथम computer निर्मित हुआ था वो था सिद्धार्थ। क्वेश्चन नंबर छः, सी, बेसिक, कोबोल और जावा जिस भाषा के उदाहरण है उसे कहते हैं। ये सारे जो है कि हाई लेवल लैंग्वेज है, इसलिए हम इनको हाई लेवल लैंग्वेज कहते हैं। आस्की का पूर्ण रूप होता है, तो आस्की का जो फुल फॉर्म है American standard code for information interchange. Computer का पितामह चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। सर्वप्रथम आधुनिक computer की खोज हुई 1946 में। computer के संचालन में प्रयुक्त प्रोग्राम, नियम तथा computer क्रियाओं से संबंधित अन्य लिखित सामग्री को क्या कहते हैं? तो उसे हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, computer के मस्तिष्क को कहा जाता है सीपीयू। तो जो computer का मस्तिष्क होता है जहाँ से वो सारी प्रोसेसिंग का काम होता है वो होता है सीपीयू। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप विकास किसने किया? तो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप जो है कि जे एस किल्बी ने बनाया था। इंटीग्रेटेड सर्किट चिप पर किसकी परत होती है? तो आईसी पर सिलिकॉन की परत होती है। क्वेश्चन नंबर चौदह, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? तो चुंबकीय डिस्क पर जो है आयरन ऑक्साइड की परत होती है। computer में किसी शब्द की लंबाई किससे मापते हैं? तो शब्द की लंबाई जो है कि वो बिट में मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर सोलह, स्टोरेज माध्यम की क्षमता की इकाई है वो है बाइट। सत्रहवां क्वेश्चन है, एम एस विंडोज किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? तो एम एस विंडोज जो है कि वो जी यू आई है और जी यू आई का फुल फॉर्म होता है ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। अठारहवां क्वेश्चन, एक बाइट का कलेक्शन कितना होता है? तो आठ बिट्स बराबर एक बाइट होता है। वोलेटिलिटी किसकी प्रॉपर्टी है? तो वोलेटिलिटी जो है कि वो रैम की प्रॉपर्टी है। और वोलेटिलिटी का मतलब होता है जैसे कि जब तक बिजली है तब तक डाटा स्टोर किए रहेगा और उसके बाद जो है कि बिजली जाते ही डाटा वाइप हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस, जावा उदाहरण है। तो जावा जो है कि एक उच्च स्तरीय भाषा यानी कि हाई लेवल लैंग्वेज का उदाहरण है।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस, जब computer दिए गए अनुदेशों पर कार्य करता है तो उसे कहा जाता है प्रोसेसिंग। जब भी हम कोई इनपुट देते हैं और उसके ऊपर जब computer काम करता है तो उसे हम प्रोसेसिंग कहते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस, वह इनपुट डिवाइस जो सुपर बाज़ारों में व्यापक रूप से प्रयोग की जाती है। तो जो सुपर मार्केट में हम यूज़ करते हैं सबसे ज़्यादा वो होता है हमारा बारकोड रीडर। किसी भी प्रोडक्ट के बारकोड को रीड करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है सबसे ज़्यादा वो है बारकोड रीडर। क्वेश्चन नंबर तेईस, वायरस, ट्रोजन हॉर्सेस तथा वर्म्स क्या है? तो ये जो है कि computer प्रणाली को हानि पहुंचाने में सक्षम होते हैं। computer को नुकसान पहुंचाने के लिए हम वायरस, ट्रोजन हॉर्सेस या वर्म्स, ये कैटेगरीज होती हैं वायरसेस की, उनको हम इस्तेमाल करते हैं। सॉफ्टवेयर का अर्थ है, तो सॉफ्टवेयर जो है वो होता है प्रोग्राम। बहुत सारे प्रोग्रामों का समूह जो है कि सॉफ्टवेयर कहलाता है। दस्तावेज प्रिंट करने की शॉर्टकट की है कंट्रोल पी से हम जो है कि किसी भी डॉक्यूमेंट को प्रिंट कर सकते हैं। बाइनरी लैंग्वेज में अल्फ़ाबेट का प्रत्येक अक्षर, प्रत्येक अंक तथा प्रत्येक का विशेष कैरेक्टर बना होता है, वो जो है कि आठ बिट के योग से बना होता है। यानी कि जो कुछ भी हम लिखते हैं, लाइक हमने ए लिख दिया तो ए जो है कि आठ बिट के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, वे ग्राफिकल तस्वीरें जो फाइल, फोल्डर इत्यादि ऑब्जेक्ट को रिप्रेजेंट करती हैं कहलाती हैं आइकन्स। रैम का पूरा नाम होता है random access memory. Question number उनतीस, computer संसाधनों के प्रबंधन से संबंधित विशिष्ट कार्य करने के लिए डिज़ाइन किए गए प्रोग्रामों को कहा जाता है, तो वो होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। क्वेश्चन नंबर तीस, सर्वाधिक शक्तिशाली computer है सुपर computer. सुपर computer सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है और ये बहुत ही महंगा भी, बड़ा भी होता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस, एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम प्रोसेसर कहते हैं। क्रे क्या है? क्रे एक जो है कि सुपर computer है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, टेली प्रोसेसिंग तथा टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस पीढ़ी के computer में हुआ था? तो ये जो है कि तृतीय, थर्ड जनरेशन की जो है कि computer में टेली प्रोसेसिंग और टाइम शेयरिंग का प्रयोग हुआ था। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, वह उपकरण जो हैंडहेल्ड ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग प्रणाली का इस्तेमाल करता है वो होता है पीडीए। और पीडीए का फुल फॉर्म होता है personal digital assistant. Question number पैंतीस है, computer कितने प्रकार के होते हैं? तो computer दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? पहला होता है डिजिटल computer और दूसरा होता है एनालॉग computer. और एक और प्रकार इसमें जोड़ दिया जाता है, वो होता है हाइब्रिड computer, जिसमें कि डिजिटल और एनालॉग दोनों की क्वालिटी होती है। पॉइंट एंड ड्रॉ डिवाइस कहा जाता है? तो point and draw device mouse को कहा जाता है। ट्रैक बॉल उदाहरण है किसके? तो पॉइंटिंग डिवाइस के उदाहरण है ट्रैक बॉल। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, सॉफ्ट कॉपी एक आउटपुट है, तो हार्ड कॉपी क्या है? वो है प्रिंटेड आउटपुट। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से हार्ड डिस्क में सॉफ्टवेयर प्रोग्रामों को कॉपी करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो उसे हम इंस्टॉलेशन कहते हैं। किस मेमोरी में रखा डाटा बिजली जाते ही समाप्त हो जाता है? तो वो हो जाता है रैम का डाटा, क्योंकि रैम जो है कि एक वॉलेटाइल मेमोरी होती है और इसमें रखा हुआ डाटा बिजली के जाते ही समाप्त हो जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।